नमस्कार साथियों, <clears throat> स्वागत है आप सभी का wifistudy live IAS PCS YouTube channel पर। और साथियों, मैं हूं आपके साथ ए फॉर आज़ाद। आज हम जो क्लास कर रहे हैं, इस क्लास का महत्व बहुत ज़्यादा है। इस क्लास का महत्व अगर हम बात करें तो किस संदर्भ में बहुत ज़्यादा है, तो इसका मेंस के संदर्भ में बहुत ज़्यादा महत्व है। अगर आप लोगों में से किसी को ये पूछा जाए कि वास्तव में यूपीएससी की पूरी प्रक्रिया में मेन क्रक्स क्या है, तो आपको जवाब ये देना चाहिए कि यूपीएससी की प्रक्रिया में हर एक पड़ाव का अपना महत्व है। लेकिन अगर फिर भी पूछा जाए कि किस एक पड़ाव का, किस एक सेगमेंट का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, तो आपका जवाब होना चाहिए मेंस। मेंस एग्जाम ही वास्तव में मेन एग्जाम है। <clears throat> यूपीएससी की परीक्षा में आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, पीटी भी डिसाइड कर देता है, लेकिन मेंस आपका भी डिसाइड करता है। किस रैंक पर होगा ये भी डिसाइड आपका मेंस ही कर देता है। क्योंकि इंटरव्यू के लेवल पर आप जाएंगे तो नंबर आपको ठीक ठाक मिल रहे हैं या बहुत ख़राब मिल रहे हैं, तो इनमें बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होगा। अर्थात हम कह सकते हैं कि रैंक के डिसीजन में, रैंक डिसाइड करने में, डिसीजन नहीं, रैंक के डिसाइड करने में और वास्तव में सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, इसमें मुख्य परीक्षा का रोल बहुत बड़ा है। ठीक है, तो जब मेंस का रोल बहुत ज़्यादा है तो मेंस को ठीक करने के लिए क्या चीज़ ठीक की जाए जिससे चीज़ें सही हो जाएं, तो Answer Writing. Answer Writing आप इतना कीजिए, इतना कीजिए, इतने अच्छे तरह से कीजिए कि आपका आंसर पढ़ने के बाद जो भी एग्जामिनर है उसको लगे कि इसको नंबर देना चाहिए, अच्छा नंबर देना चाहिए, ऐसा लगे। तो इसके लिए हम क्या करें, हमारे जहन में बहुत सारी चीज़ें चलती रहती हैं, तैयारियां चलती रहती हैं हमारी, और हम सोचते रहते हैं कि आखिर हमें कैसे करना है, क्या करना है। तो समझिए, सबसे पहली बात तो ये, सबसे पहली बात तो ये कि हमें ध्यान में ये रखना है कि उत्तर लेखन की शुरुआत कैसे करें। तो आपको ध्यान रखना, how to start answer writing practice for UPSC. आपके जहन में ये प्रश्न बनता होगा, नहीं बनता है तो अपने अपने आप से क्वेश्चन कीजिए क्यों नहीं बन रहा है। How to start answer writing, ये प्रश्न बनता होगा। आप उत्तर लेखन कैसे शुरू करें, उत्तर लेखन लेखन कैसे शुरू करें, ये प्रश्न बनता होगा, है ना।
ये प्रश्न बनता होगा आपके जहन में, नहीं बनता है तो बनना चाहिए। प्रैक्टिस फॉर यूपीएससी, मैं इसको अलग करके देख रहा हूं। प्रैक्टिस फॉर यूपीएससी, ये आपका एक प्रश्न बना। दूसरा प्रश्न ये बना प्रैक्टिस फॉर यूपीएससी, यूपीएससी के लिए अभ्यास, ये दूसरा प्रश्न बना। ठीक है, इस तरह का प्रश्न बनता है। इसी कड़ी में आप एक और प्रश्न देखते होंगे <clears throat> जब आप आंसर वगैरह लिखने लग जाते हो, जब आप उत्तर लिखने लग जाते हो, आंसर राइटिंग करने लग जाते हो, तब आपके जहन में एक और क्वेश्चन बनता होगा, how to improve writing skill for the UPSC. अब आपकी बात कहां आ रही है, कैसे लिखने पे नहीं आ रही है, अब आपकी बात आ रही है इंप्रूव पर, है ना। अब आप अपने उत्तर को कैसे प्रभावशाली बनाएं, कैसे उसमें सुधार करें। इंप्रूव मतलब सुधार, तो यहां पर सुधार की बात हो रही है। सुधार उसी चीज में होता है जो पहले से जारी है, कंटिन्यू है। तो इंप्रूव करने का मतलब क्या है, आप आंसर राइटिंग तो करने लगे लेकिन आप अपने आंसर में इंप्रूव करना चाह रहे हैं। वाई, क्या नीड है, क्या जरूरत है? तो जरूरत ये आ गई, how to write good quality answers for UPSC. क्योंकि हर कोई ये चाहता है कि हम यूपीएससी का जब मुख्य मेंस दें, मेंस एग्जाम में अपीयर हों, तब हमारा आंसर गुड क्वालिटी वाला होना चाहिए। क्योंकि ये तो सब जानते हैं कि आपके आंसर में नंबर आपके जो मिलेंगे वो आपके आंसर की क्वालिटी के बेस पर मिलेंगे। तो हर कोई यही चाहता है कि गुड क्वालिटी का हमारा आंसर होना चाहिए। अब गुड क्वालिटी के आंसर पर पहुंचने के लिए हमें अभ्यास शुरू करना पड़ेगा, हमें स्टार्ट करना पड़ेगा आंसर राइटिंग। स्टार्ट करने के लिए सबसे पहला आपका जो क्वेश्चन था हाउ टू स्टार्ट, यही ज्यादा जरूरी है। हाउ टू स्टार्ट यानी जब आपने स्टार्ट कर लिया, कैसे स्टार्ट किया वो मैं अभी बताऊंगा कैसे स्टार्ट करेंगे, लेकिन स्टार्ट कर लिया अगर आपने तो फिर आप इंप्रूव तो उसे करते रहेंगे। और आंसर राइटिंग में क्वालिटी आंसर्स राइट करना, लिखना, ये वास्तव में एक सतत प्रक्रिया है। एक दिन में आप चाहोगे तो बहुत अच्छा आंसर आपका नहीं लिखा जा सकता है, दो दिन में नहीं लिखा जा सकता है, दस दिन में गुड क्वालिटी आंसर नहीं लिखा जा सकता है। लेकिन फर्स्ट डे के कंपैरिजन में आप देखेंगे तो टेंथ डे जरूर ही जरूर आपका आंसर अच्छा होगा। और ये खुद चेक कर लीजिए या किसी और से चेक करवा लीजिए, ठीक है। तो कुल मिलाकर के आपको सबसे पहले उत्तर लिखना स्टार्ट करना है। <clears throat> सबसे पहले क्या करना है, उत्तर लिखना स्टार्ट करना है। तो उत्तर लिखना कैसे स्टार्ट करें, इसके लिए आपके पास नेसेसरी कुछ चीजें हैं। अगर आपके पास नेसेसरी कुछ चीजें नहीं हैं तो ध्यान करिए क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है, किन बातों को आपको ध्यान में रख करके चलना है। आंसर राइटिंग, answer writing, answer writing in starting phase, है ना, शुरुआती दौर में, शुरुआती दौर में। मैं मान करके चल रहा हूं कि आपने आंसर नहीं लिखा है, <clears throat> ठीक है, जिन्होंने आंसर लिखा है उनके लिए भी अभी एक मिनट में हम पहुंच जाएंगे उनके पास भी। तो आप स्टार्टिंग फेज में हैं, आपने कोई टॉपिक पढ़ा, फिर आप आंसर राइटिंग करना चाहेंगे ना। ऐसा तो नहीं आंसर राइटिंग आंसर राइटिंग आपने ढोल सुना है और आंसर राइटिंग करने बैठ गए। आंसर राइटिंग किस पे करनी है, पहले टॉपिक तो पता हो। आंसर राइटिंग करने से आप शुरुआत करना चाह रहे हैं तो उसमें सबसे पहले आपके पास कंटेंट, कंटेंट आपके पास कंटेंट है, कंटेंट है या नहीं है, ये प्रश्न है पहला। अगर कंटेंट है तो क्या आपने उसको रीड किया है, क्या आपने उसको पढ़ा है? अगर हाँ, यस, आपने कंटेंट को पढ़ा है, तो क्या कंटेंट को आपने इस लेवल पर जाकर के पढ़ा है कि आप उस कंटेंट के बारे में किसी को बता पाएं, किसी को उसके बारे में एक्सप्लेन कर पाएं? क्या इस लेवल पर आपने कंटेंट को पढ़ा है? जवाब है कि यस, पढ़ा है कि हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो आप आंसर राइटिंग स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपने न तो आपके पास कंटेंट है या है भी कंटेंट तो आपने उसको पढ़ा नहीं है, या पढ़ा भी है तो इस लेवल पे नहीं पढ़ा है कि आप उसको एक्सप्लेन कर पाएं। अगर इनमें से किसी भी जगह पर आपका लूपहोल है तो आप आंसर राइटिंग अभी न करें, ठीक है। पहले आपको आंसर राइटिंग करने से पहले कम से कम कंटेंट आपके पास अवेलेबल होना चाहिए और उस कंटेंट को आपने पढ़ा होना चाहिए और उस स्तर तक पढ़ा होना चाहिए कि सामने वाले को जरूरत पड़े समझाने की तो आप समझा दो। फॉर एग्जाम्पल, मैं उदाहरण देके अपनी बात समझाता हूं। उदाहरण जैसे, जैसे क्या, पूजा, पूजा के पास, पूजा के पास यूपीएससी का अच्छा मटेरियल है, अच्छा मटेरियल है, मटेरियल है। इस कथन की, कथन की पुष्टि कीजिए, पुष्टि कीजिए। यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। पूजा के पास यूपीएससी का अच्छा मटेरियल है, इस कथन की पुष्टि कीजिए। आप कब पुष्टि कर पाएंगे? इस प्रश्न का जवाब आप कब दे पाएंगे? जब इस प्रश्न से रिलेटेड आपके पास कंटेंट होगा। अगर कंटेंट है आपके पास और उस कंटेंट को आपने पढ़ा भी है और पढ़ने के साथ इस लेवल पर पढ़ा है कि आप उसको एक्सप्लेन कर पाएंगे, ये क्षमता है आपके अंदर, तो आप Answer Writing स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए, कोई भी शुरुआती दौर पर ज्यादा ध्यान नहीं देता है, लेकिन ध्यान देने की जरूरत है शुरुआती दौर में ही, ठीक है। अब यहां क्या है, आपके सामने क्या समस्या आएगी? आपने कंटेंट पढ़ा, कंटेंट आपने अच्छे से पढ़ा है, लेकिन उसको लिखने के लिए आपका पेन नहीं चल रहा है। तो देखिए एक और चीज, इससे ज्यादा नीचे जाके आपको क्या ही समझाया जाए, आपका पेन जो है, पेन अगर आपका मूव नहीं कर रहा है तो आपको कैसे पेन को मूव कराना है, है ना, पेन को मूव कराने का तरीका, तो तरीका देखिए पेन को कैसे मूव कराना है। जैसे आपके पास जीवन में कोई स्टोरी होगी, आपके पास एक स्टोरी होगी और ये स्टोरी आपकी पर्सनल हो सकती है, ये स्टोरी आपकी पर्सनल स्टोरी हो सकती है, ये स्टोरी आपके किसी फैमिली मेंबर की स्टोरी हो सकती है, ये आपके किसी फ्रेंड की हो सकती है, इवन ये स्टोरी आपकी लव स्टोरी भी हो सकती है, लव स्टोरी। और ये लव स्टोरी आपकी अपनी भी हो सकती है, अपनी, है ना, अपनी हो सकती है, अदर्स की हो सकती है, दूसरे लोगों की किसी की हो सकती है। और ये जो स्टोरी वाली चीजें हैं ये इजीली आपको पता होती हैं। <clears throat> तो आप क्या करें, जब आपका पेन चलता ही ना हो तब एक ब्लैंक पेज लें, ब्लैंक पेज, और उस ब्लैंक पेज पर खुद से क्वेश्चन ड्रॉ करें। क्या क्वेश्चन ड्रॉ करें? मान करके चलिए आपका अपना एक लव स्टोरी है या किसी दूसरे की है, तो आप उसको प्रश्न के रूप में लिखें। जैसे मैं, मैं नंदू, मैं नंदू, मैं नंदू जिस लड़की से, लड़कियां लड़का लिख लें यहां पर, जिस लड़की से प्यार करता हूं, मैं नंदू जिस लड़की से प्यार करता हूं, करता हूं, इस स्थिति तक, इस स्थिति तक पहुंचने, पहुंचने का क्रमिक वर्णन कीजिए, क्रमिक वर्णन कीजिए।
क्रमिक क्रमिक वर्णन कीजिए। अब आपके पास प्रश्न है, आपने प्रश्न बनाया कि मैं नंदू हूं, जिस लड़की से प्यार करता हूं, इस स्थिति तक पहुंचने का क्रमिक वर्णन कीजिए। यानी एक स्थिति क्या है कि वो प्यार करता है, लेकिन प्यार करने वाली स्थिति तक पहुंचा तो होगा, कई सारे पड़ाव रहे होंगे कि नहीं रहे होंगे। तो अब आपको पूरी स्टोरी पता होगी। ये आपने क्वेश्चन लिखा और इस क्वेश्चन को आपने अपना डिवाइड किया, भूमिका कैसे बनानी है, यानी आपने ड्राफ्ट तैयार किया, ड्राफ्ट यानी प्रारूप बनाया आपने, प्रारूप। प्रारूप में क्या आपने नॉर्मली तीन पार्ट में डिवाइड कर लिया। कितने पार्ट में? तीन पार्ट में आपने डिवाइड कर लिया। पहला इंट्रो, इंट्रो, फिर मेन बॉडी, फिर main body, then conclusion, conclusion. ठीक है। अब इंट्रो में आपको पता है कि जिस तरह का प्रश्न है उस तरह के प्रश्न में डिमांड कैसी है, तो प्रश्न की डिमांड के अकॉर्डिंग आप इंट्रो लिख देंगे। मेन बॉडी में फेज आप बताएंगे, पूरे फेज कैसे आप वहां तक पहुंचे जो आप जवाब दे रहे हो, और इस तरीके की जो चीजें हैं इनमें कहां पर कमियां होती हैं और उन कमियों को कैसे दूर किया जाता है, तो उपाय, इस तरह से आप कंक्लूड कर दें। तो कुल मिलाकर के आपने एक लव स्टोरी से अपनी आंसर राइटिंग की शुरुआत कर दी। लव स्टोरी चूंकि आपको याद थी बहुत अच्छे से, लव स्टोरी को आपको एक्सप्लेन करने में बहुत मजा आ रहा था, उसमें आपको कहीं भी अटकने की संभावना नहीं थी, तो आपने लव स्टोरी से आंसर राइटिंग स्टार्ट कर दी। अब लव स्टोरी से आपने आंसर राइटिंग स्टार्ट तो कर दी, लेकिन अब आप मेन कंटेंट पर कैसे पहुंचेंगे, तो इसके लिए ध्यान से आप समझिए बातों को। <clears throat> पहली बात, आप कंटेंट अवेलेबल करिए। कंटेंट, ये कंटेंट कहां से आएगा? ये किसी बुक से आ सकता है कंटेंट, किसी बुक से, और बुक से ही आता है कंटेंट नॉर्मली, और ये किसी टीचर के थ्रू आपके पास कंटेंट आ सकता है, है ना, और किसी वेबसाइट के थ्रू आपके पास ये कंटेंट आ सकता है, किसी वेबसाइट के थ्रू, है ना, और या हो सकता है कहीं अदर सोर्स से आ जाए, और भी कोई सोर्स आपके जहन में चला हो तो वहां से आ जाए, लेकिन ये अल्टीमेटली आया तो बुक से ही होगा, टीचर ने भी बुक पढ़ी होगी, वेबसाइट पर भी बुक से आया होगा, लेकिन मेन जो सोर्स है आपका वो तो क्या है, बुक। ठीक है, लेकिन हमने कंटेंट पढ़ लिया है, कंटेंट पढ़ा हमने, कंटेंट पढ़ने के बाद अब हम प्रैक्टिस करेंगे। क्या करेंगे? प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस होता क्या है, आपने कभी दंगल देखा होगा, दंगल देखा आपने? दंगल में किसी ने आपको एक पेच सिखा दिया, मतलब एक दाव सिखा दिया आपको। अब उस दाव को आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे काम नहीं आएगा। कंटेंट आपने पढ़ लिया है, लेकिन वो कंटेंट तभी काम करेगा जब आप उस कंटेंट को बेस बना करके आप लगातार अभ्यास करोगे। अभ्यास, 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 प्रैक्टिस, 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 और तभी आप सुनते हो लगातार कुछ लोगों के मुंह से, प्रैक्टिस मेक्स ए परफेक्ट। ठीक है, यानी करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जात सो सिल पर पड़त निशान। रसरी का मतलब रस्सी से है। अगर आप बार बार अभ्यास करते हैं तो सिल जो होती है ना, स्टोन, पत्थर, उस पर भी निशान बन जाता है। रस्सी बार बार आती जाती है तो पत्थर को भी काट देती है, निशान बना देती है। अभ्यास में वो शक्ति है, है ना, है कि नहीं है? मैं आप में से बहुत लोगों के नाम नहीं जानता था। आज मुझसे कोई कहे, हमारे जो साथी गण हैं वो कहते हैं कि इस नाम का एक स्टूडेंट था आज क्लास में, मैं तुरंत बता देता हूँ वो हमारा ही स्टूडेंट है। मुझसे अगर वो दस दिन भी पढ़ के गया है पहले तो मैं उसको पहचान लेता हूँ, उस नाम का मतलब वो हमारा स्टूडेंट है। बहुत सारे लोगों को तो इतना नाम याद हो गया, मुझे ये पता है कि वो किस बैच का है, किस बैच का, कुछ के बारे में उनकी टेंडेंसी भी पता है, उसकी टेंडेंसी क्या है, कैसे पता लगा है। ये प्रैक्टिस ही तो हो गई है मेरी, आप लोगों को देखते देखते, मतलब कमेंट देखते देखते, आप लोगों से बातचीत करते करते प्रैक्टिस हो गई है, सब पता है। और लोड भी नहीं है कि आपके बारे में मुझे पता है। मान लीजिए आप में से किसी एक के बारे में मुझे कोई बात पता है, क्या मैंने उसे याद रखा है? जवाब होगा नहीं। तो प्रैक्टिस की वजह से आ गया है। ऐसे ही आपका कंटेंट भी अगर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे, प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको इसे याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो कंटेंट और कंटेंट की प्रैक्टिस कर रहे हैं आप आंसर राइटिंग की, किसकी? आंसर राइटिंग की। तो आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करने से दो चीजें आपकी होंगी, यानी इससे प्रॉफिट क्या मिलने वाला है, तो प्रॉफिट आपको यहां पर दो मिलेंगे। पहला प्रॉफिट तो ये कि आपका आंसर राइटिंग का जो हेजिटेशन था वो दूर हो जाएगा, तो आप आंसर राइटिंग कर रहे हैं, एक तो यही फायदा है आंसर राइटिंग, और इस आंसर राइटिंग के बेस पर आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। दूसरी बात जो चैलेंजिंग भी है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस जब आप करते हैं तो आपको जो कंटेंट को रटने में लगे रहते हैं, कंटेंट, इस कंटेंट को आपको रटना नहीं पड़ेगा, है ना, इसको लर्न नहीं करना पड़ेगा, learn, याद नहीं करना पड़ेगा जब आप अभ्यास ज्यादा ज्यादा करते रहेंगे। तो ऐसे करके आपके आंसर को लिखने की शुरुआत हो सकती है। लेकिन फिर मैं एक बार कह रहा हूं कि ये जो प्रवचन सुन रहे हो आप, प्रवचन सुनने से कुछ नहीं होगा। इन प्रवचनों पर आप अमल नहीं करोगे तब तक बात नहीं बनेगी, ठीक है। तो प्रवचनों पर अमल करना है। एक सेकंड, हाँ जी, तो ठीक है, आप अभ्यास करेंगे, अभ्यास करेंगे, लेकिन अभ्यास से पहले का जो एक हम कह सकते हैं रुकावट है वो ये है कि आपका पेन चलाने का पहले मन नहीं करेगा, अरे फिर कर लेंगे, अभी रहने देते फिर कर लेंगे। लेकिन ऐसी फिर कभी आती नहीं है, आज तक किसी की नहीं आई है। बहुत लोग ऐसे हैं चार साल से तैयारी कर रहे हैं लेकिन उत्तर लिखने का प्रयास नहीं किया है। उत्तर जब तक नहीं लिखोगे तब तक आपके लिए उत्तर लिखना नया ही रहेगा। आपने अगर तैयारी एक महीने पहले स्टार्ट की है तो भी आप उत्तर लिखना स्टार्ट कर सकते हैं, आंसर राइटिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और देखिए एक महीने में आपने आंसर राइटिंग स्टार्ट कर दी तो आपके छह महीने होते होते आपकी आंसर राइटिंग का लेवल अलग होगा। एक व्यक्ति वो है जिसने चार साल हो गई तैयारी करते करते लेकिन आंसर राइटिंग नहीं की है, और वो जिस दिन आंसर राइटिंग करेगा उस दिन भी एजिटेट होगा, वजह उसने आंसर राइटिंग स्टार्ट नहीं की है। छह महीने जिसने लिख लिया है, नया है भले ही तैयारी में, वो उससे ज्यादा कॉन्फिडेंस में रहेगा, ठीक है। तो आंसर राइटिंग आपको स्टार्ट तो करनी पड़ेगी, नहीं स्टार्ट करोगे तो आप अपने साथ जस्टिस ही नहीं कर रहे हो, अपने साथ न्याय नहीं कर रहे हो। तो पहली बात यह कि आप लिखना स्टार्ट कीजिए। लिखना स्टार्ट करने के लिए मैंने आपको बहुत आसान चीज बताई है कि आपका क्या करें, अपनी स्टोरी लिख दें, पर्सनल स्टोरी लिखें, फैमिली की स्टोरी लिखें, किसी फ्रेंड की स्टोरी लिख दें, कोई लव स्टोरी लिख दें, कोई तो स्टोरी होगी आपके पास, अपनी लव स्टोरी लिख दें, किसी दूसरे की लिख दें। लेकिन <laughs> दूसरे की लव स्टोरी आप तब लिख पाओगे जब दूसरे की लव स्टोरी पूरी पता होगी। और दूसरे की लव स्टोरी अगर आपको पूरी पता है तो इसमें निहित है कि आप विश्वसनीय व्यक्ति हैं। किसी एक के परिप्रेक्ष्य में या दो के परिप्रेक्ष्य में तो आप विश्वसनीय हैं, ट्रस्ट है उसको, तभी तो आपको पूरी पता है लव स्टोरी। तो जब आपको पता है, उसको भरोसा है, तो आप फिर अपने आप पर भरोसा कीजिए कि आप लिख सकते हो और फिर उसको लिखना स्टार्ट कीजिए। खैर, तो ये तो रही बात शुरुआती दौर की। अब आपके जहन में ये चलता होगा, सर हम ना आंसर राइटिंग में स्ट्रक्चर में आकर के बहुत अटक जाते हैं। कहां अटक जाते हैं? स्ट्रक्चर।
स्ट्रक्चर में आकर के अटक जाते हैं। स्ट्रक्चर को हिंदी में कहते हैं संरचना। संरचना, संरचना में कैसे अटक जाते हैं? ऐसे अटक जाते हैं, कोई तो कहता है कि इंट्रोडक्शन कैसे लिखें, कोई बताता भी है तो इंट्रोडक्शन कोई और तरीके से बताता है, कोई मेन बॉडी को लिखने के अलग तरीके बताता है, मेन बॉडी आंसर की, कोई कंक्लूजन को लिखने का तरीका अलग बताता है। तो क्या करें, कैसे करें, ये समझ नहीं आता है। तो देखिए, इन सब के लिए मैंने आपको पहले ही एक बात बताई कि ये सस्टेनेबल प्रोसेस है, ये एक सतत प्रक्रिया है। क्या है? सतत प्रक्रिया। तो सतत प्रक्रिया का आप पालन करेंगे तो जैसे लगातार निरंतर काम करने से, निरंतर प्रयास करने से संबंध अच्छे हो जाते हैं, वैसे ही निरंतर प्रयास करने से, सतत प्रयास करने से उत्तर भी अच्छे हो जाते हैं। जैसे आपने देखा, पहली पहली बार आप किसी से मिले, आपने नाम लिया, माधुरी, क्यों, कौन है? अरे मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। क्या बात करनी है? माँ बहन नहीं है क्या घर में बात करने के लिए? अरे वैसी बात नहीं करनी थी, कुछ और बात करनी थी, पढ़ाई लिखाई की बात करनी थी। अच्छा, पढ़ाई लिखाई की बात करनी थी, बताइए क्या बात करनी है? मुझे ना एक बुक की जरूरत थी, जो बुक आपके पास है, मेरे पास है लेकिन मैं नहीं दूंगी उसको। I request you please दे दीजिए, मेरे घर में समस्या है, पैसा नहीं है, नहीं मिल पा रहा, दे दीजिए। ठीक है, लो ले जाओ, और मुझे यहीं देना आकर के, कोचिंग में ही देना, कहीं रास्ते वास्ते मत देना, घर मत देने पहुंच जाना। ठीक है, नहीं देंगे, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे, हमको लॉन्ग लास्टिंग जो है काम करना। क्या नहीं नहीं, मतलब मेरा कहने का मतलब ये था कि आ, मैं आपकी बातों का ध्यान रखूंगा, मैं आपको यहीं आकर के दूंगा। ठीक है, दूसरी बार मिले, आपने किताब दी, बुक जो है वापस की, लीजिए, बहुत बहुत आभार आपका। मतलब अब मैं क्या बताऊं, मेरे पास आपका शुक्रिया अदा करने के लिए कोई शब्द नहीं है। इतनी बड़ी मदद आज तक मेरे माँ बाप ने नहीं की है जितनी बड़ी मदद आपने की है। मतलब मैं क्या कहूँ, मेरे पास शब्द नहीं है आपके इस को शुक्रिया को अदा करने के लिए। अवगत गत कछु कहत न आवे, ज्यों गूंगो मीठे फल को रस, अंतर्गत ही भावे, परम स्वाद सब ही सुनिरंतर, अमित तोष उपजावे। मन वाणी को अगम अगोचर, वो जाने जो पावे। मतलब <laughs> मेरी दशा ऐसी है जैसे गूंगे व्यक्ति को मीठा फल खिला दिया है ना, फिर उससे टेस्ट पूछो कि कैसा टेस्ट है, बता नहीं पाएगा। अच्छा फील कर रहा है लेकिन शब्द नहीं है।
ऐसी मेरी स्थिति है, आपने जो बुक दी है ना, इसको पढ़ने के बाद, और उसने पढ़ी नहीं एक भी दिन, लेके गया था, बस मामले को सहज करना चाह रहा था वो, क्योंकि उसको पता था कि अगर मैं बार बार कम्युनिकेशन करूंगा, बार बार इंटरेक्ट करूंगा तो चीजें नॉर्मल हो जाएंगी। उसने कहा अरे बस रहने दो, इतना मलाई मत लगाओ। अच्छा मलाई है तो ठीक है, माफ़ कीजिएगा, सॉरी, हमको लगा आपको अच्छा लगेगा ऐसा, ठीक ठीक ठीक, कोई बात नहीं। चलिए तो फिर मेरी तरफ से अगर कोई गलती हुई है तो माफ़ कर दीजिएगा, मैं अगर बन पड़ेगा तो आपकी हेल्प कर दूंगा, ठीक है। अब पता लगा कैसे भी करके उसको ज़रूरत है भैया पॉलिटी किताब की, पॉलिटी की किताब उसके पास लक्ष्मीकांत थी पहले, भाई साहब डी डी बसु ले गए, बोले कि इस बार पीटिया जो हुआ है उसमें लक्ष्मीकांत से क्वेश्चन नहीं बने हैं, डी डी बसु पढ़ लीजिए, मेरी है, लौटा देना वापस। उसने कहा ना ना मुझे नहीं लेनी है। कि अरे मैं आपसे लिया था तो मेरी अंतरात्मा कह रही है कि जब आपकी किसी ने हेल्प की है तो आपको भी कर देनी चाहिए, बस इसी भाव से दे रहा हूँ और कुछ नहीं, ले लीजिए। उसने बिना मन के ले ली बुक। ये क्या चल रहा है? सतत प्रक्रिया है, सतत प्रयास है, सस्टेनेबल एफर्ट्स हैं। तो जो एफर्ट्स लगाते रहोगे आप और आप गहराई में जाते जाओगे, जाते जाओगे, जाते जाओगे, एक दिन ऐसी गहराई में पहुंच जाओगे दोस्तों जिसका आपने पहली पहली बार कभी अनुमान भी न किया हो। ऐसे ही आंसर राइटिंग का है। लौटिए, कम टू द पॉइंट, लौटिए। तो आप इंट्रोडक्शन देख लिए, मेन बॉडी देख लिए, कंक्लूजन देख लिए, इन सब के स्तर पर आप सतत प्रयास कर रहे हैं तो आप पहुंच जाएंगे। लेकिन कुछ फंडामेंटल्स हैं जिनको आपको ध्यान रखना होता है, जिनको आपको समझना होता है कि इंट्रोडक्शन लिखना है तो इंट्रोडक्शन हम कैसे लिखें, इंट्रोडक्शन की कैसे शुरुआत करें। आंसर की शुरुआत में इंट्रोडक्शन है, लेकिन इंट्रोडक्शन की शुरुआत कैसे करें, किन बातों को हम इंट्रोडक्शन में लिख सकते हैं, किन बातों को हम इंट्रोडक्शन में नहीं लिख सकते हैं, मेन बॉडी का स्ट्रक्चर हम कैसे बनाएं, कंक्लूजन में हम किन बातों को लिख सकते हैं, किन को नहीं लिख सकते हैं। अगर आपको ये पता है तो मान लीजिए आपका आंसर दिनों दिन अच्छा होता जाएगा। जैसे उस रिलेशन से ही बताता हूं, जब आप उस रिलेशन में बात कर रहे थे पहली पहली बार, तो आपको ये पता था कौन सी बात बोलनी है, कौन सी बात ऐसी है जो बिल्कुल नहीं बोलनी है। कोई कोई बात ऐसी है जो निकल गई मुंह से तो मामला खराब हो जाएगा पहले ही, यानी पहले ही मामला खराब हो जाएगा। ब्याह होने से पहले दूल्हा जो है भाग जाएगा कहीं, ऐसा मान लीजिए, या दुल्हन भाग जाएगी कहीं, ऐसा मान लीजिए। अगर आपके मुंह से अगर ऐसा शब्द निकला तो आपको क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है ये अगर आपको पता है तो आपकी चीजें सही चलेंगी। ऐसे ही क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है, कैसे लिखना है कैसे नहीं लिखना है, अगर आपको ये पता है शुरुआती दौर में या कुछ समय बाद आपको ये बात पता लग गई है, तो मेरे ख्याल से आप इस लेवल पर अच्छा प्रयास करोगे। और अगर इन बातों को ध्यान में रख करके आप आंसर लिखते हो तो देखिए आंसर का जो फॉर्मेट होता है, ये स्ट्रक्चर तो एक लेमैन की भाषा है, इसको हम नाम देते हैं फॉर्मेट। आंसर का फॉर्मेट, आंसर का आपके का फॉर्मेट कैसा है यही डिसाइड करेगा। ये क्या करेगा? ये डिसाइड करेगा आपको जो मार्क्स मिलने वाले हैं। क्या डिसाइड करेगा ये? ये मार्क्स डिसाइड करेगा। क्या मार्क्स आपको बैड मिलने वाले हैं, एवरेज मिलने वाले हैं, या आपको गुड मार्क्स मिलने वाले हैं, या आपको वेरी गुड मिलने वाले हैं, एक्सीलेंट मिलने वाले हैं। ये सब कौन बताएगा, ये कौन डिसाइड करेगा? ये जो आपका फॉर्मेट है, आपने बातों को किस लहजे में कहा है। कभी कभार बात आप इतना सटीक, इतना सदी हुई, इतनी प्रवाह में कर देते हो कि सामने वाला सुन, जो श्रोता है वो सुनता रहे, यार मतलब बोलता बहुत सही है, कुछ भी हो बोलता बहुत सही है, देख रहे हो, मतलब उसकी बोल चाल में मतलब कोई कमी नहीं है। ऐसे ही उत्तर में होता है। कागा कोयल एक रंगे और बैठे एक ही डाल। कागा का मतलब कौआ, क्रो, कागा कोयल और एक कोयल, कागा कोयल एक रंगे यानी सेम कलर के हैं, ब्लैक ब्लैक, बैठे एक ही डाल, एक ही ब्रांच पर बैठे हुए हैं, एक ही डाल पर बैठे हुए हैं। कागा कोयल एक रंगे बैठे एक ही डाल, भाषा में पहचानिए को कोयल को काग। लैंग्वेज बताती कौन कौआ है कौन कोयल है। और अगर आपकी लैंग्वेज ऐसी है, प्रवाह है उसमें, फ्लो है, लिंकिंग है, जुड़ाव है आपकी भाषा में, आपकी भाषा में कीवर्ड्स हैं, आपकी भाषा में कीवर्ड्स हैं, तो यकीन मानिए आपके उत्तर की गुणवत्ता बढ़ेगी ही बढ़ेगी। लेकिन ये सब कैसे आएगा, इसके लिए मेरे पास कोई झाड़ फूक तो है नहीं कि बागेश्वर वाले बाबा की तरह हो कि पर्चा पर लिख के दिखा दिया कि जाइए ये हो जाएगा। अब भैया वो अलग है, मैं अलग हूं, ऐसा तो कुछ है नहीं। हालांकि मेरे मन में कभी कभार क्वेश्चन बनता है कि एक दो स्टूडेंट को भेज दूं बागेश्वर वाले बाबा के पास कि बाबा थोड़ा आंसर राइटिंग इंप्रूव करवा दीजिए, आंसर राइटिंग इंप्रूव कैसे कर दें, थोड़ा कृपा दे दीजिए तो आंसर राइटिंग हमारी ऑटोमेटिक इंप्रूव हो जाए। तो शायद वो कुछ तो बोलेंगे इस पर, जो भी बोलेंगे वो हमारे लिए उत्सुकता का विषय है। खैर, तो Answer Writing जो है एक सतत प्रक्रिया है। आप उत्तर अच्छा तभी लिख पाएंगे जब आप धीरे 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 इंप्रूव करेंगे अपनी चीजों को, हर एक एंगल पर इंप्रूव करेंगे। ठीक है, तो आपको क्या बता रहा था मैं, मैं आपको यही बता रहा था कि इसका फॉर्मेट डिसाइड करेगा कि आपको आंसर कैसा मिलना है, average, bad, good, very good, excellent, ये सब। ठीक है, फॉर्मेट आपने जान लिया। आपने अब तक जो जाना है अब तक, तो उस पर बात करते हैं टिल now, क्योंकि आप चीजों को चीजों को समराइज वे में देखते जाएंगे तब तो आपकी चीजें आगे बढ़ती जाएंगी, नहीं तो नहीं बढ़ेंगी। पहली बात हमने जद्दोजहद की स्टार्ट करने की, Answer Writing स्टार्ट नहीं हो रही थी। Answer Writing स्टार्ट में हमने स्टोरी को बेस बनाया और हमने Answer Writing स्टार्ट कर दी। ठीक है, फिर उसके बाद हमने कंटेंट देखा, कंटेंट है या नहीं है। फिर कंटेंट था तो फिर हमने कंटेंट को रीड किया, अच्छे से रीड किया। फिर उसके बाद हमने प्रैक्टिस स्टार्ट की, प्रैक्टिस, ठीक है, प्रैक्टिस हमने की। पहली पहली बार में उल्टा सीधा कुछ भी लिखा गया, हमने लिखा, ये भूल कर लिखा कि हम अच्छा लिख रहे हैं या बुरा लिख रहे हैं, हमने बस लिखा। प्रैक्टिस कैसे की, जैसे भी राइट और रॉन्ग, राइट और रॉन्ग, ये बिना सोचे हुए हमने Answer Writing की, ठीक है, कर दी। फिर हम प्रैक्टिस में अगले फेज में पहुंचे और वहां पर फॉर्मेट की बात हो रही है, फॉर्मेट कि आंसर का आपके का फॉर्मेट कैसा बनेगा, और इसके लिए हमने शब्द का प्रयोग किया स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर्ड वे में। अब आप स्ट्रक्चर्ड वे में आंसर को हो सकता है बहुत सारे टॉपर्स का न देखें, आप कहेंगे सर आप कह रहे थे कि इंट्रोडक्शन भूमिका होगी, लेकिन उन्होंने तो भूमिका हेडिंग ही नहीं लगाई थी। भूमिका हेडिंग लगे या न लगे, पहला वाला पैराग्राफ अंडरस्टूड है वो क्या होगा, इंट्रोडक्शन होगा। पहला जो पैराग्राफ आपने आंसर के लिखा है वो इंट्रोडक्शन होगा ही होगा, और अंतिम पैराग्राफ अंडरस्टूड है कि वो कंक्लूजन होगा ही होगा, और बीच बीच का जो बच गया वो मेन मटेरियल है, मेन बॉडी है आपके आंसर की। तो स्ट्रक्चर में हमने बात कर ली introduction, introduction, main body, main body, और फिर आपने देखा कंक्लूजन। ठीक है, तो अब हम इस तीनों पर बात करने लगे हैं और ये तीनों ही वास्तव में आपके उत्तर को गुणवत्तापूर्ण बनाएंगे, तीनों ही आपके उत्तर को गुणवत्तापूर्ण बनाएंगे। तो इंट्रोडक्शन, मेन बॉडी और कंक्लूजन, ये क्या है, एक सतत प्रक्रिया है। सतत प्रक्रिया में हम जानेंगे कि कैसे हम इंट्रोडक्शन को अपने को इंप्रूव करें, है ना। तो इंट्रोडक्शन पे ही हम देख लेते हैं क्या क्या बात करेंगे, हम मोटी मोटा बात जान लेते हैं। हम ये देखेंगे इंट्रोडक्शन कैसे लिखें, कैसे लिखें। दूसरी बात, कैसे न लिखें, कैसे न लिखें। तीसरी बात, क्या क्या लिखा जाता है इंट्रोडक्शन में, क्या क्या लिखा जाता है और क्या न लिखें, क्या न लिखें, ठीक है। और इसके अलावा गुणवत्ता वृद्धि के लिए, क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए हम अपने इंट्रोडक्शन में क्या कर सकते हैं, गुणवत्ता वृद्धि हेतु, वृद्धि हेतु क्या कुछ कर सकते हैं, इस लेवल पर हम काम करेंगे। इसके अलावा फिर मेन बॉडी आ जाती है, मेन बॉडी। अब मेन बॉडी में बहुत सारे आपके सामने क्वेश्चन होंगे, सर हमको ना किसी ने बताया है कि पैराग्राफ में ही लिखना, हिंदी मीडियम क्यों पैराग्राफ में ही लिखना। किसी ने कहा नहीं सर पाई चार्ट का प्रयोग कर सकते हैं, पाई चार्ट का। किसी ने कहा ना सर पॉइंट टू पॉइंट लिखना है, हमने सुना है पॉइंट टू पॉइंट लिखना है, बस पॉइंट टू पॉइंट लिखना है। किसी ने कहा नहीं सर हम तो मतलब चित्रों के माध्यम से दर्शाएंगे, चित्र बना बना करके अपनी बात को प्रेजेंट करेंगे। तो इसके लेवल पर फिर हम चर्चा करेंगे आखिर आपको अपना मेन बॉडी कैसे लिखनी है। फिर उनके अलावा कंक्लूजन, कंक्लूजन निष्कर्ष। कुछ लोगों ने कहा होगा आपसे कि निष्कर्ष आपको सकारात्मक लिखना है, सकारात्मक। निष्कर्ष में आलोचना नहीं करनी है, क्रिटिसाइज नहीं करना है, आलोचना नहीं करनी है। किसी ने कहा होगा कि निष्कर्ष को आप सुझावात्मक लिखें, सुझावात्मक लिखें, सुझावात्मक। तो इन बिंदुओं पर बात करेंगे कि आखिर आप निष्कर्ष अपना कैसा लिखें और इन सबको करने के लिए आपको क्या-क्या ऐसे प्रयास हैं जिनको कंटिन्यू करना चाहिए, जिनको स्टार्ट कर देना चाहिए कम से कम करना, ठीक है। तो इस मुद्दे पर हम बात करेंगे फिर अगले सेशन में। ये हमारा बेसिक सेशन था, basic pillars of answer writing, हमारे आंसर राइटिंग के बेसिक पिलर वाला ये सेशन था, ठीक है। तो basic pillars of answer writing, ये आपको सेशन कैसा लगा? आपके लिए ये रिकॉर्डेड वीडियो थी, आपने इसको शायद पूरा देखा होगा, नहीं देखा है पूरा तो पूरा देख लीजिएगा सिस्टमेटिक ढंग से, ठीक है। तो चलिए फिर ख्याल रखिए अपना और अपनों का, और मिलते हैं फिर अगले वाले में, उसमें हम बात करेंगे। ये तो basic plus of answer writing है, फिर हम एडवांस लेवल पर बात करेंगे, क्योंकि ये अब एडवांस ही बातें हैं। हमें इंट्रोडक्शन में क्या लिखना है, कैसे लिखना है, क्या क्या लिखना है, क्या नहीं लिखना है, मेन बॉडी में पैराग्राफ लिखें, चित्र बनाएं, pie chart point to point लिखें, कंक्लूजन में पॉजिटिव लिखना है, क्रिटिसाइज करना है कि नहीं करना है, सजेशन देना है। तो ये क्या एडवांस लेवल है। स्टार्ट तो आपका हो गया है, तो बेसिक पिलर्स में हमने आपका स्टार्ट करवाया। अब यहां हम क्या करेंगे, जिसके बारे में अभी अभी डिस्कशन कर रहे थे, वो क्या डिस्कशन कर रहे थे, इंप्रूव करने की बात को डिस्कशन कर रहे थे, how to improve writing skill for UPSC, है ना। जब हम इंप्रूव करने लग जाएंगे तो जाहिर सी बात है हम ऑटोमेटिक गुड क्वालिटी पर पहुंच जाएंगे। How to write good quality answer for UPSC, ये वाला जो हमारा पड़ाव है ये ऑटोमेटिक पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो कैसा लगा आपको ये सत्र, ये जरूर बताइएगा कमेंट करके। मुझे आप लोगों की प्रतिक्रिया का बेसब्री से इंतजार रहेगा। Thank you so much.